यूपी की राजधानी लखनऊ में कोरोना से जान गंवाने वाले थाईलैंड की युवती मामले में BJP सांसद Sanjay Seth ने समाजवादी के पार्टी नेता और प्रवक्ता आईपी सिंह समेत 3 लोगों के खिलाफ थाने में मुकदमा दर्ज कराया है। एफआईआर में आईपी सिंह, मोहम्मद कुरिया और रामदत्त तिवारी का नाम भी शामिल है। वहीं पुलिस जांच में मामला फर्जी निकलने और एफआईआर के बाद महेंद्र कुरिया नामक शख्स ने Sanjay Seth से माफी मांगी है। सोशल मीडिया पर यह फर्जी खबर सबसे अधिक हाईलाइट तब हुई जब महेंद्र कुरिया नामक शख्स ने ट्वीट पर थाईलैंड युवती का मौत के मामले को BJP सांसद सेठ के बेटे से जोड़ दिया। देखते ही देखते ये खबर वायरल होने लगी और विपक्षी पार्टियां Sanjay Seth और भारतीय जनता पार्टी पर हमला करने लगी। सोशल मीडिया पर वायरल खबर का संज्ञान लेकर Sanjay Seth ने बिना कोई देरी किए लखनऊ पुलिस कमिश्नर को चिट्ठी लिखकर मामले की गहनता से जांच की मांग की और साजिशन इस मामले में उनके परिवार को घसीटे जाने पर आपत्ति जताते हुए इस षड्यंत्र के गुनहगारों के लिए सख्त से सख्त कार्रवाई की मांग की है। आपको बता दें, पुलिस ने जब मामले की गहनता से जांच की तो थाई युवती से जुड़े कई तथ्य उजागर हुए, लेकिन इस केस में Sanjay Seth से जुड़ा कोई कनेक्शन पुलिस के हाथ नहीं लगा। इसके बाद Sanjay Seth के निजी सचिव ने पुलिस को शिकायत देकर सपा प्रवक्ता आईपी सिंह, मोहिंद्र कुरिया तथा रामदत्त तिवारी के खिलाफ 67 IT act तथा आईपीसी 500 में मुकदमा दर्ज कराया। एफआईआर में कहा गया कि समाजवादी पार्टी के नेताओं ने कोरोना संक्रमण से हुई थाई गर्ल की मौत मामले को Sanjay Seth के बेटे से जोड़कर उनकी छवि को धूमिल करने का प्रयास किया है। आपको बता दें, वही मुकदमे के बाद सोशल मीडिया पर फर्जी खबरों के माध्यम से छवि खराब करने वाले शख्स मोहिंद्र कुरिया अब Sanjay Seth से माफी मांग रहा है। महेंद्र कुरिया ने ट्वीट कर लिखा, श्री @MP Sanjay Seth ji, मैंने आपके बारे में वायरल एक फर्जी खबर को गहराई से जांचे बिना ट्वीट कर दिया, उसके लिए मैं आपसे माफी मांगना चाहता हूं और मुझे खबर ये फर्जी होने का पता चला है, मैंने अपने ट्वीट को भी डिलीट कर दिया है। अब आपकी क्या राय इस वीडियो को लेकर, हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए। मैं अमन यादव, VK news, Delhi.